हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आज तारीख 14 जुलाई 2023 दिन शुक्रवार और शुक्रवार की हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी खबरें हम आपके लिए लेकर आए हैं। हमेशा की तरह इस वीडियो को लाइक कर दीजिये चैनल पर नए हो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिये पेश हैं आज की हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी खबरें। बड़ी खबर 35 X EN के पद खाली कैसे चलेगा विभाग का काम। प्रदेश भर में भारी बारिश के चलते काफी नुकसान हो रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि जिस विभाग के पास सडकों को बहाल करने का जिम्मा है। उस विभाग में ही इस समय प्रदेश भर में कई जगहों पर अधिशाशी अभियनता के पद खाली पड़े हैं। X EN के पद हो खाली पड़े हैं। तो ऐसे में लोगों को सडकों की बहाली में कैसे राहत मिल पाएगी। जबकि इस समय प्रदेश भर में काफी संख्या में सडके बंध हो गई हैं। भर में काफी X EN के पद खाली होने से इन सडकों की बहाली में फंट कैसे उपलब्ध होगा। सूत्रों की माने तो हिमाचल प्रदेश में इस समय करीब 35 X EN के पद खाली पड़े हैं। बड़ी खबर भारतिय वायुसेना में अग्रिवीर बनने को 17 तक करें अपलाए। भारतिय वायुसेना में अग्निवीरों, अग्निवीर वायु की नई भरती 01-2024 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस भरती की ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 27 जुलाई से शुरू होगी। इच्छुक्व योग्य उम्मीद्वार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर 17 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकेंगे। ऑनलाइन लिखित परीक्षा 13 अक्टूबर 2023 से शुरू होगी। आवेदक गनित, फिजिक्स और अंग्रेजी विशय के साथ 12 वी कक्षा में कम से कम 50 फीसदी अंकों के साथ पास होना चाहिए। अगली बड़ी खबर जीरो एडमिशन वाले 117 स्कूल बंद, तीन मैं तक की एंड्रोल्मिंट के आधार पर हिमाचल सरकार ने लिया सक्त फैसला। शिक्षा के क्षेत्र में सुधारों की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए सुखविंदर सिंग सुखु सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। राजी सरकार ने बुधवार को एक अधिसूचना जारी कर जीरो एडमिशन वाले 117 सरकारी स्कूलों को बंद कर दिया। इन में से 78 प्राइमरी और 49 मिडल स्कूल शामिल है। शिक्षा मंतरी रोहित ठाकूर ने बताया कि 3 जून 2023 को इन स्कूलों में एडमिशन की स्थिती के आधार पर यह निर्णय लिया गया है। इसके बाद अब दो बच्चों से कम एडमिशन वाले स्कूलों पर सरकार फैसला लेगी। इन्हें अन्य स्कूलों में मर्च किया जाएगा। बड़ी खबर हिमाचल के स्कूलों में फिर आएगा सैमेस्टर सिस्टम। राश्ट्रिय शिक्षा नीती को देश भर के स्कूलों में लागू करने के लिए केंद्रिय शिक्षा विभाग की ओर से लगातार दबाव बन रहा है। आने वाले समय में NCERT के सिलेबस को भी वार्शिक के बजाए सैमेस्टर सिस्टम के आधार पर तयार किया जा रहा है। इसके लिए हिमाचल सहित देश भर के सभी राज्यों के उच्छ शिक्षा अधिकारियों को भी राष्ट्रिय शिक्षा नीती के तहट आने वाले बदलाव शुरू करने के लिए तयार किया जा रहा है। असी के दशक का एक और सिस्टम पुनह शुरू करने की तयारी है। इसके लिए देश भर के राज्यों के उच्छ शिक्षा अधिकारियों एवं शिक्षा बोर्डों को नए प्लान की जानकारी विभिन सेमिनारों से भी मुहिया करवाई जा रही है। अस्ते हुए कहा कि सिर्फ ये बोलने से कि हम प्रदेश के साथ हैं से काम नहीं चलेगा। इससे एक्षन में लाना होगा। तभी हिमाचल की मदद हो सकती है। वो बुधवार को कुल्लू के परिधी ग्रह में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पहले ही हिमाचल प्रदेश 75,000 करोड के करज तले है और इस आपदा से प्रदेश की और ज्यादा हालत खराब हुई है। ऐसे में केंद्र सरकार को हिमाचल राजजी की मदद करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि बयानबाजी करने से बहतर यह होता कि हिमाचल के लिए राहत का एलान किया जाता और इससे राष्ट्रिय आपदा घोशित किया जाता। लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। बार रहे भाजपा के प्रत्याशी रतनपाल वपूर्व मंतरी विद्या सागर के बेटे वप्रदेश भाजपा सचिव विरेंद्र चौदरी हमीरपूर जिला भाजपा अध्यक्ष की तलाश में जुट गए हैं। ये तही है कि अब जिला भाजपा अध्यक्ष बलदेव शर्मा के स्थान पर भाजपा मजबूत जिला अध्यक्ष की तलाश में जुटी हैं। बड़ी खबर 24 घंटे में बहाल किये 1500 ट्रांसफॉर्मर। अब भी 1900 से ज्यादा ट्रांसफॉर्मर बाधित तारे जोडने में जुटे करमचारी। बिजली बोर्ड में ओल्ड पैंशन बहाली का संघर्श छोड करमचारी लाइने जोडने में जुटे हैं। बरसात से हुए नुकसान की भरपाई में बिजली बोर्ड करमचारीों ने पूरी ताकत जोग दी है। बीते 24 घंटे के दौरान करीब देर हजार ट्रांसफॉर्मर पर बिजली बहाल कर दी है। कई ग्रामीन इलाकों में पाँच दिन बाद बिजली लोटी है। जिन इलाकों में बिजली व्यवस्था ठप थी, वहां मोबाईल फोन भी बंध हो गए थे। इन क्षेत्रों में फसे लोग या बाहर से आये परियटकों का आपसी संपर्क कट गया था। हालाकि कुल्लू में अभी भी ज्यादातर इलाके अलग थलग पड़े हैं। यहां बिजली पूरी तरह बहाल नहीं हो पा रही है। जबकि अन्य इलाकों की बात करें तो मंडी में सबसे ज्यादा 665 ट्रांस्फॉर्मर बहाल हुए हैं। जबकि शिमला में 441, किन्नौर में 133 और सिर्मौर में 119 ट्रांस्फॉर्मर में दोबारा बिजली लोट आई है। यहां ग्रामीन इलाकों में लोगों ने राहत की सास ली है।